सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटे को जरूर दबाए ये बिल्कुल फ्री है मारुती सुजुकी ने भारत में इलेक्ट्रिक वाहन के लिए फील्ड टेस्टिंग को दी हरी जंडी भारत में 2020 तक कि इलेक्ट्रिक वाहनों की शुरुआत की घोशना के बाद प्रमुख वाहन निर्माता कंपनी मारुती सुजुकी ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए फील् के गुरुग्राम में है जो की कंपनी का मेक इन इंडिया का पार्ट का कमिट्मेंट है इलेक्ट्रिक वाहनों को हरी जंडी गुरुग्राम फैसिलेटी के मारूती सुजुकी के सीनियर कारेकारी अधिकारी इंजिनियरिंग सीवी रमन दीदी है उन्होंने एक बायान में बता कॉर्पोरेशन के चेर्मेन उसामु सुजुकी ने कहा कि पूरे देश 2020 में कारों के विक्री से पहले 50 इलेक्ट्रिक वाहनों के प्रोटोटाइप की फील्ड टेस्टिंग होगी इन वाहनों का कई इलाकों और जलवायू परिस्थितियों में रियल लाइफ उप्योग इन क कारों के लंबे समय की मूलेवान अंतर दिर्ष्टी प्राप्त करने में मदद करेगा यह प्रक्या देश में इलेक्ट्रिक वाहन तकनीक के सत्यापन और लॉंच में मदद करेगी मारूती सुजुकी ने यह भी कहा कि यह टेस्टिंग ग्राहकों के दिर्ष्टिकों आधार पर महत्वपून जारनकारी को प्राप्त करने में मदद करेगा जो भारतिय ग्राहकों के लिए विश्वनिय और उप्युक्त इलेक्ट्रिक वाहन बनाने में मदद करेगा मारुती सुजुकी ने महिंदरा इलेक्ट्री और टाटा मोटर्स को जोईन किया है जो कि देश में इलेक्ट्रिक वाहन तकनीक पर काम कर रही है यह इलेक्ट्रिक टेस्ट वाहन 2018 सुजुकी वागन आर पर बेस्ट है जो कि भारत में बेचची नहीं जाती है हाला कि इस मॉडल की अगले साल भारत में आने की संभावना है जो मौजूदा बिक्री वाले मॉडल को रिप्लेस करेगा इसका फर्स्ट वर्जन एक दशमलव शून्य लीटर पेट्रोल इंजन से लेस होगा मानुती का पहला इलेक्ट्रिक वाहन वैगन आर पर आधारित हो सकता है दोस्तो आपको यहकार कैसी लगी कमेंट में हमें जरूर बताएं किसी के साथ साथ हमें सब्सक्राइब ही करें ताकि इसी तरह की मज़ेदार खबरें पढ़ सकें